Hey guys, welcome back to my channel. First of all, happy new year to all of you guys who are listening to me. आज हम जानने वाले हैं एक काफ़ी बेहतरीन fact about the PAN card. जी हाँ, परमानेंट अकाउंट नंबर। जैसा हमें पता है कि हमारे pan card में हमेशा हमारे father का नाम आता है, लेकिन क्या आपको ये पता था एक लेडी के शादीशुदा हो जाने के बावजूद भी उसके pan card में उसके father का नाम ही रहता है, यानी कि pan card में कोई फर्दर एडिटिंग नहीं होती अगर एक बार वो बन जाए तो उसके husband का नाम ऐड नहीं होता। This is little bit strange. आपको लग रहा होगा बाकी सारे डॉक्यूमेंट्स में तो ऐसा नहीं होता, husband का नाम आ जाता है तो फिर आखिर यहाँ क्यों नहीं? So there is a reason behind it. So the reason is, क्या होता है ना कि जैसा हमें पता है कि pan card का नाम है परमानेंट अकाउंट नंबर, एक ऐसा नंबर जो आपके एंटायर लाइफ टाइम में एक ही रहता है, उसमें कोई भी चेंजेस नहीं होते हैं। सो लेट्स सपोज अगर लेडी की शादी होती है और हमने father की जगह उसके husband का नाम लिख दिया, एंड इन केस अगर उसका डाइवोर्स होता है तो husband की जगह फिर उसके न्यू husband का नाम आएगा। तो ऐसे तो ये बार बार चलता रहेगा और इसमें बार बार एडिटिंग होती रहेगी, लेकिन फिर तो परमानेंट अकाउंट नंबर का पर्पज़ ही डिफीट हो गया ना, जो कहता है कि एक ही अकाउंट नंबर होगा, उसमें कोई फर्दर एडिटिंग नहीं होगी। That's why there is a provision कि एक बार अगर बन गया pan card, उसमें father का नाम आ गया तो उसमें फर्दर कोई भी एडिटिंग नहीं होगी।